नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। हरियाणा के नूंह में शोभा यात्रा के दौरान भयंकर हिंसा हो गई और उस हिंसा में पुलिस वालों समेत कई आम लोगों को गोली मारी गई। हिंसा इतनी भयंकर थी कि उस यात्रा में जो लगभग चार से पांच हजार हिंदू स्त्री पुरुष बच्चे युवा शामिल थे, उनको जान बचाने के लिए एक मंदिर के अंदर छुपकर शरण लेनी पड़ी और वो मंदिर भी चारों तरफ से वो जिहादियों ने घेर लिया और अवैध असले के साथ गोलीबारी कर रहे थे, जिससे पुलिस को भी छुपने के लिए गाड़ियों की आड़ लेनी पड़ी। अब उस मामले में अभी तक सच्चाई का खुलासा होना बाकी है, एजेंसियां जांच कर रही हैं। पुलिस ने यानी खट्टर सरकार ने, जिसको ये कह रहे थे कि एक्शन ठीक से नहीं लिया गया है, पूरे एक्शन मोड में है। अभी तक डेढ़ सौ के करीब गिरफ्तारियां उसमें हो चुकी हैं। उसके अंदर जो FIR हुई है, ऐसी सात FIR पुलिस वालों ने कराई है जो उस मौके पर थे, जिनकी ड्यूटी थी इस यात्रा को सुरक्षित निकलवाने के लिए। यात्रा की परमिशन थी, एसएसपी से परमिशन ली गई थी, लेकिन इस यात्रा के बारे में भी यह कहा जा रहा है कि एक मोनू मानेसर जो कि Bajrang Dal से जुड़ा हुआ है, गोरक्षक है, उसके कारण से यह हिंसा भड़की। कौन सा बयान? तो मोनू मानेसर का केवल एक बयान है जिसको मैंने भी खुद चार बार देख लिया। वो केवल ये कह रहे हैं कि एक यात्रा है, इस मंदिर में आप पहुंचिए, और वो मंदिर में, नल्लड़ मंदिर में पहुंचने के लिए नूंह के लोगों को आह्वान कर रहे हैं। एक भी शब्द ऐसा नहीं है जिससे किसी की भावना आहत होती हो। उन्होंने कहा कि ये यात्रा निकल रही है, इस यात्रा में अधिक से अधिक संख्या से पहुंचे, मैं भी यहां पहुंचूंगा। तो एक समाज ये कह रहा है कि ये जो मोनू मानेसर है, ये हमारी कम्युनिटी के दो लोगों को जिंदा जलाने का दोषी है। अब ये कौन तय करेगा कि जो गाड़ी के अंदर गाय को तस्करी करके जो ले जा रहे थे, उनको जो वो जलकर मरे हैं, किसने मारा? मोनू मानेसर पुलिस के अलावा प्रशासन और मीडिया के चैनलों में बोलते बोलते थक गया कि जहां वो घटना हुई थी, मैं उस घटना से उस समय सौ किलोमीटर दूर था। उसके सबूत हैं, टेलीफोन का उसके पास सर्विलांस, मतलब आप समझ लिए पुलिस खंगाल चुकी है। भाई आजकल आपके फोन जेब में है, उसकी लोकेशन से पता लग जाता है कि घटना के समय आप कहां थे। पुलिस ने बाकायदा इसकी जांच की है और राजस्थान और Haryana दोनों प्रदेशों की पुलिस ये मान चुकी है कि लोकेशन उसके फोन की और बाकी गाड़ी का, टोल टैक्स का, सीसीटीवी फुटेज को खंगालने के बाद जब दोनों राज्यों की पुलिस इस नतीजे पर पहुंच चुकी है कि मोनू मानेसर का वो जो नूंह के दो लड़के गो तस्कर थे, उनकी मौत से कोई लेना देना नहीं है। फिर एक विशेष वर्ग और एक मीडिया हाउसेस, जुबैर जैसे लोग, अरफा खानम जैसे लोग पीछे पड़े हुए हैं। और ताज्जुब देखिए, कि आज तक जैसा चैनल एबीपी News का एडिटर मैं देख रहा था, मुझे बड़ा दुख हुआ कि इतनी बड़ी पोस्ट का व्यक्ति कोई जो एडिटर है वो बार बार मोनू मानेसर का इंटरव्यू ले रहा था और कह रहा था ये हिंसा तो आपकी वजह से फैली है, ये तो आपने भड़काऊ भाषण दे दिया, आप क्यों नहीं ऐसा कर रहे थे, आपने क्यों वीडियो वायरल किया। मोनू मानेसर कह रहा भैया मैंने यही तो कहा कि आप यात्रा में अधिक से अधिक संख्या में पहुंचे, इसमें भड़काने वाली बात कौन सी है। वो साहब वो जो दो लोग मारे गए उसका आरोप है आपके ऊपर, पुलिस आपको खोज रही है, आप क्यों नहीं जा रहे। वो कह रहा है मेरे वकील बाकायदा कोर्ट में गए हुए हैं, पुलिस ने क्योंकि जो FIR दर्ज की है लिखवाने वालों ने नाम लिखवाया, मैंने सबूत पेश कर दिए, मुझे पुलिस बुलाएगी मैं चला जाऊंगा। लेकिन पूरा एक नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है। ठीक इसी तरह आप देखिए जब दिल्ली के दंगे हुए 2020 में, यहां किसने भड़काया? ताहिर हुसैन, आम आदमी पार्टी का पूर्व पार्षद, यहां बाकायदा पीएफआई के साथ मिलकर के वो पूरी योजना बनाता है, छत पर पत्थर रखे जाते हैं, एसिड बम बनाए जाते हैं, पेट्रोल बम बनाए जाते हैं, जगह जगह बड़ी बड़ी गुलेल वेल्डिंग करके लोहे की गुलेल तैयार की जाती है। और उसको यह कहा जा कि जो कपिल मिश्रा था साहब उसने बयान दिया, इसलिए लोग गुस्से में आ गए और भड़क गए। कपिल मिश्रा का बयान होता है और 2-3 घंटे बाद हिंसा शुरू हो गई, यानी इतनी देर में टनों पत्थर लोगों की छतों पे पहुंच गया, गुलेल तैयार हो गई, पेट्रोल बम तैयार हो गए, सब तैयार हो गया। एक गुस्सा होते ही सबको पता था क्या कि कपिल मिश्रा कुछ इस तरह का बोलेंगे, सड़क खाली कर दो। कपिल मिश्रा ने भी क्या कहा था, केवल इतना कहा पुलिस के जो डीसीपी थे, डीसीपी साहब हमारा बिजनेस काम धंधा ठप हो रहा है क्योंकि ये सड़कों पर शाहीन बाग बनाए बैठे हैं, इनसे कहो ये सड़क पे रास्ता खाली कर दें वरना फिर हम खाली कराएंगे। अब इसमें गुस्से में आप क्या बोलेंगे? मैं कुछ चैनल को देख रहा हूं नूह में भी जो रिपोर्टिंग कर रहे हैं, आप देखें, मैं आपको कुछ नाम बताता हूं। ये एक है द क्विंट की फातिमा खान, 3 अगस्त को एक वीडियो आती है। लल्लन टॉप ये जो है ये दिखा रहा है एक रिपोर्ट। जुबैर एक गोली चलाते हुए दिखाया जा रहा है, जुबैर ने ट्वीट किया एक वीडियो और उसमें Bajrang Dal के एक व्यक्ति का वो नाम ले रहे हैं, उसको सरकार के किसी एमएलए के साथ खड़ा हुआ दिखा रहे हैं। लाइसेंस की गोली है, वो बंदूक है, कह रहे हैं पुलिस की मौजूदगी में देखिए Bajrang Dal का ये कार्यकर्ता गोली चला रहा है। जुबैर साहब, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आप पहले वो 7 FIR पढ़ें जो पुलिस कर्मियों ने लिखाई है, उस FIR को भी पढ़ें जो मजिस्ट्रेट मौके पर मौजूद था, और मजिस्ट्रेट और कोई नहीं आप ही की कम्युनिटी का था, आबिद हुसैन। ये मजिस्ट्रेट तैनात थे और इन मजिस्ट्रेट ने खुद FIR लिखाई है इस दंगे की, जो उस मौके पर चश्मदीद थे। वो लिखते हैं कि 400 से 500 इस्लामिक दंगाई वो राम मंदिर को घेर के वो श्रद्धालुओं को बंधक बना लिया, जिसमें महिलाएं और बच्चे थी। 4000 की संख्या में मंदिर के अंदर बंधक थे और उसके आसपास, क्योंकि मंदिर छोटा है, प्रांगण में जो लोग इस यात्रा में शामिल थे और पुलिस जब वहां पहुंची है तब तक उनकी रक्षा के लिए लोग लगे रहे। तो जुबैर साहब, आपको बता दूं कि वो जो Bajrang Dal का कार्यकर्ता को आप गोला घुमाकर दिखा रहे हो कि देखो गोली चला रहा है, वो हिंसा शुरुआत के एक घंटे बाद का वीडियो आपने शूट किया है। वो किया किसी Bajrang Dal वाले नहीं है, जो शेयर किया गया है Facebook पर वो एक घंटे बाद का है। सौ गाड़ियां जला दी गई, पुलिस वाले को गोली मार दी गई, होमगार्ड को गोली मार दी गई और उसके बाद जब मंदिर घेरा, पहाड़ी के ऊपर चढ़े हुए अवैध असलाहों से जब चारों तरफ से गोली चल रही थी, तो जिस Bajrang Dal के कार्यकर्ता को आप कह रहे हो कि वो लोगों पर गोली चला रहा है, जनाब वो आत्मरक्षा में चलाई गई गोली है। और वो जो Bajrang Dal का कार्यकर्ता जो आप दिखा रहे हो अपनी वीडियो में, जो आपने ट्वीट किया है, आपने बिल्कुल उसी पैटर्न पे ट्वीट किया है जो आपने किया था नुपुर शर्मा वाले मामले में। तो आप पूरी बात नहीं बताएंगे क्योंकि आपको जहर फैलाना है। Bajrang Dal का वो कार्यकर्ता जो राइफल हाथ में ले रहा है, अवैध असला नहीं है, वो उसके पास उसकी लाइसेंस की है और लाइसेंस की ली हुई बंदूक, पिस्तौल या रिवॉल्वर वो होती है तब कि जब आप किन्हीं गुंडे बदमाशों से घिरे हो, आत्मरक्षा में उसका इस्तेमाल करें। वो राइफल वो दिखाने और चिड़िया उड़ाने के लिए नहीं थी। जब चार हजार महिलाओं की इज्जत आबरू पे बात बन गई और चारों तरफ से जिहादियों ने पहाड़ियों पर मोर्चा संभाल रखा था, गाड़ियों में आग लगा दी गई थी, सौ गाड़ियां मंदिर से 500 मीटर दूर पर फूंकी गई। ऐसे में अगर Bajrang Dal का कार्यकर्ता नहीं, कोई आम आदमी भी होता जिस पर जो बन पड़ता वो अपनी बहन बेटियों की रक्षा के लिए करता। तो Bajrang Dal के कार्यकर्ताओं ने वो जो यात्रा के समय उनके हाथ में बंदूक, रिवॉल्वर जो भी थी उसका इस्तेमाल किया और पुलिस की मौजूदगी में वीडियो में दिखाई दे रहा है। तो पुलिस भी छुपती नजर आ रही है जिनके हाथ में ए के सैंतालीस है। सोचिए। तो अब मैं आपको बताता हूं जुबैर साहब पुलिस की जुबानी, और इसमें एक और बताऊं, महिला मजिस्ट्रेट अपने बच्चे के साथ जा रही थी, भीड़ ने उसको घेरा, गाड़ी को तोड़ा, दो साल का बच्चा लेकर के वो छुपी है, उन्होंने भी FIR दर्ज कराई है। और जो मैं मजिस्ट्रेट बता रहा हूं आबिद हुसैन, उन्होंने FIR कराई। वो कह रहे हैं कि मंदिर में लोगों को बंधक बना लिया गया, उनकी प्लानिंग थी कि महिलाओं की इज्जत को तार तार किया जाए और वहां घेर कर ये जो चार पांच हजार की हिंदुओं की श्रद्धालुओं की भीड़ थी उनको मार दिया जाए। इसी में आपको बता दूं कि नाम आ रहा है जो एक मेवात के मामन खान है, इनको लेकर भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता सुधांशु चतुर्वेदी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके खुलासा किया है कि जिस तरह से ये सारा मामला था, इसमें मामन खान लोगों को भड़का रहा है और वो ये कह रहा है कि ये जो यात्रा आ रही है इस पर हमला करना है और जो पुलिस भी होगी उनके भी हाथ पैर तोड़ देना, मैं देख लूंगा। इस तरह की बयानबाजी की जा रही है। तो अब सवाल उठता है कि जो Congress के नेता हैं, जो Congress के नेताओं का नाम आ रहा है, इन पर कार्रवाई क्यों ना हो? आप इसके बारे में कोई मीडिया चैनल नहीं दिखाएगा। सात FIR हुई है इसमें जो पुलिस की तरफ से, मैं आपको बताता हूं। इसमें है इंस्पेक्टर अजय। इंस्पेक्टर अजय लिखते हैं FIR में, बस संक्षिप्त में बता रहा हूं, साइबर थाने पर जिहादियों की भीड़ ने हमला कर दिया। 600 से 700 कट्टरपंथी लोग जो अल्लाहू अकबर के नारे लगा रहे थे, उनके हाथ में अवैध अत्याधुनिक हथियार थे और वो पेट्रोल बम और पत्थर मार रहे थे। साइबर थाने पर हमला कर दिया, दरवाजे बंद थे तो एक बस के द्वारा, एक पीले रंग की बस लिखी, उसके द्वारा गेट तोड़ दिया, फिर पूरे अंदर घुस गए और उन्होंने तहस नहस थाने को कर दिया। पुलिस कर्मियों पर हमले किए, पुलिस कर्मियों के मोबाइल और पैसे लूट लिए। एक इंस्पेक्टर हैं पंकज, वो भी FIR में लिखते हैं 600 से 700 दंगाइयों ने अल्लाह अकबर के नारे लगाते हुए पुलिस पर हमला कर दिया। इंस्पेक्टर अनिल के पेट में गोली लगी, वो चश्मदीद हैं, उन्होंने FIR लिखी। कांस्टेबल रविंदर सेम यही बात लिखते हैं और उन्होंने लिखा कि दंगाई का नाम, क्योंकि वो लोकल हैं, उनकी वहां ड्यूटी लगी थी, लोकल थे, तो उन्होंने नाम भी लिखा है कि रिजवान, नईम, शौकीन, सरफराज, तौफीक, अहमद, ये कई ऐसे थे जिनको मैंने पहचाना और ये अवैध असले के साथ श्रद्धालुओं की भीड़ पर हमले कर रहे थे, पुलिस के ऊपर हमला कर रहे थे। अनिल कुमार ऐसा ही है, वो भी इसी तरह का बयान देते हैं। कांस्टेबल विजेंद्र कुमार, कांस्टेबल रामेंद्र सिंह ये लिख रहे हैं कि जो Nuh में नल्लड़ मंदिर है उसके ऊपर घेर कर हमला किया गया। वहीं आपको बता दूं कि क्विंट की फातिमा खान, लल्लन टॉप के लोग, जुबैर, इस सब मुद्दे को मोड़कर और कहां ले जा रहे हैं कि साहब ये तो भड़काया गया था। भाई मुद्दा क्या है? मुद्दा इसमें निकल कर यह आ रहा है, जो लोकल लोग हैं वो बता रहे हैं कि ये जो क्षेत्र है पूरा Nuh, ये जो मेवात है, यहां एक Congress का लीडर है, ये Congress का लीडर यहां से यहां के लोगों को रोजगार देने के नाम पर, और जामताड़ा आपने सुना होगा, जामताड़ा में ये ले जाता है क्योंकि वहां साइबर ठगी वाले लोग हैं, उनकी ट्रेनिंग कराई जाती है और ट्रेनिंग कर करके उनको फिर यहां लाया गया और यहां के लड़के अब लैपटॉप लेकर के जंगलों में बैठते हैं जामताड़ा की तर्ज पर, जो कि झारखंड में है। और जामताड़ा की तर्ज पे ही यहां के युवक उस Congress के लीडर की सरपरस्ती में साइबर क्राइम कर रहे हैं, लोगों को ठग रहे हैं। व्हाट्सएप कॉल की जाती है जिसमें लोगों से पैसे ठगे जा रहे हैं, लिंक भेज करके बैंक से पैसे खाली कराए जा रहे हैं। और एक अनुमान के अनुसार लोकल पत्रकार बताते हैं कि तीन हजार करोड़ रुपए का वार्षिक अवैध धंधा यहां गौ तस्करी का, ड्रग तस्करी का, अवैध हथियारों का, जितने अवैध काम हो सकते हैं वो इस एरिया में होते हैं और साइबर ठगी का यहां हो रहा है। आ, ये जो Manohar Lal Khattar साहब आए सीएम के रूप में, इन्होंने और anil vij गृह मंत्री ने आदेश दिया कि इस क्षेत्र में जो भी ये अपराध हो रहे हैं इन पर लगाम लगाई जाए। पांच हजार पुलिसकर्मियों की एक टीम गठित हुई, सौ टीम बनाई गई। पुलिस वालों को इस क्षेत्र में अपराधियों का सफाया करने का जिम्मेदारी दी गई। और आपको बताएं कि स्पेशल ऑपरेशन के तहत एक सौ पच्चीस ऐसे अपराधियों को जो साइबर ठगी कर रहे थे पुलिस ने गिरफ्तार किया। और तभी से यह माना जा रहा था कि ये पुलिस पर हमला करेंगे, क्योंकि ये अपनी दहशत बरकरार रखना चाहते थे पुलिस के ऊपर। किसी की हिम्मत नहीं होती थी कि इस क्षेत्र में जाकर के वो रेड कर सके, किसी अपराधी को पकड़ सके। ये इनका दबदबा और खौफ कायम रहे, इसके लिए प्लानिंग की गई कि किस तरह से पुलिस पर हमला किया जाए सुनियोजित। उसके लिए ये सारे पत्थर इकट्ठे किए गए, पेट्रोल इकट्ठा किया गया, असला वहां ऑलरेडी रहता ही है। लोगों का कहना है कि इनके आईएसआई से संबंध है, पाकिस्तान से संबंध है और यहां पूरा गढ़ है। और इसीलिए लोकल लोग ये मांग कर रहे हैं कि इस मामले में पुलिस से कुछ नहीं होगा, ये मामले की जांच एनआईए को दिया जाए और यहां केंद्रीय सुरक्षा बलों की तैनाती की जाए। कई बटालियन यहां लगानी पड़ेंगी, तब यहां जाकर घर घर की तलाशी ली जाए। अवैध धंधा करने वाले, अवैध असले वाले यहां लोग मिलेंगे। और अंत में आपको बता दूं, मोनू मानेसर पर जो ठीकरा फोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ये समझ लें कि मोनू मानेसर रात रात को गाय को बचाने के लिए निकलता है। ना तो आज तक उसने कोई ऐसा भड़काऊ बयान दिया है और ना कोई ऐसी बात की है। किसी की भावना यदि गौ रक्षा से भड़कती हो तो मोनू मानेसर कह रहा है भाई इसमें मेरी गलती नहीं है, गाय की रक्षा के लिए तो हम आएंगे, क्योंकि हम लोग गाय को देवता मानते हैं, माता मानते हैं। अगर कोई अपने धर्म की रक्षा के लिए, अपने वैल्यूज की रक्षा के लिए अगर सामने आता है तो ये उसको कैसा टारगेट करते हैं, भारत से लेकर विदेशों तक उसको बदनाम करते हैं। और मोनू मानेसर को गिरफ्तार करो, गिरफ्तार करो, गिरफ्तार करो, ये कुछ मीडिया चैनलों ने हल्ला मचाया हुआ है। हम सबको ऐसे लोगों को पहचानने की आवश्यकता है कि जो इसी तरह से जो पिटे हैं, जिनके ऊपर हमले हुए हैं, जिनकी गाड़ियां जली हैं, बजाय उनको उनकी बात दिखाने के। एक छोटे से खोखे में आग लग गई तो वहाँ मैं देख रहा हूँ एनडीटीवी और उसका अखबार उसको दिखा रहा है, देखिए दिहाड़ी कर करके ये जो मियाँ जी हैं ये अपना रोजगार चलाते थे, इनकी दुकान में आग लगा दी। भैया किसी की 20 लाख की गाड़ी फूंक दोगे, किसी की यात्रा पे हमला कर दोगे, किसी की बहन बेटियों की इज्जत पर हमला करने का प्रयास करोगे और वो उसको पलट कर अगर कहीं थोड़ा बहुत लकड़ी के फूस में आग लगा दे तो आप उसको ऐसा दिखाओगे कि सारा जो कारनामा है वो हिंदू ही करते हैं, सब Bajrang Dal और आरएसएस वाले ही है। ये एक नैरेटिव चलाया जा रहा है। और आपने देखा कि जैसे ही ये केस हुआ, तत्काल जब पुलिस पहुँच गई तो supreme court तक पहुँच गए। supreme court में जाने का पैसा, समझ रहे हैं, कपिल सिब्बल जैसे वकील लाखों करोड़ों रुपए में उनकी फीस बैठेगी जब केस फाइनल होगा। तो ये एक नैरेटिव है कि मीडिया, कोर्ट, supreme court, वकील, ये सब सेट है कि आप दंगे करो, दोष हिंदुओं पर दे दो। कश्मीर में 1990 के दशक में वहाँ से कश्मीरी हिंदुओं को मारकर भगा दिया गया, तो दोष किसका है? दिल्ली से बहुत सारे एरियो से लोग घर छोड़कर भाग गए थे, उत्तर प्रदेश के कई एरियो से भाग गए थे और 1947 में देश का बंटवारा हुआ, 6 लाख महिलाओं के साथ, हिंदू महिलाओं के साथ रेप हुए, 10 लाख हिंदू मारे गए। तब क्या था? उसके बाद हर बार दंगे फसाद होते थे। मुजफ्फरनगर का दंगा उत्तर प्रदेश में हुआ, किसका दोष था? ये कब बेमतलब की बातें हैं, इन पर सरकार को सख्ती से काम लेना पड़ेगा, सख्त कानून बनाने पड़ेंगे कि कोई इस तरह का दंगा फसाद करे उसकी प्रॉपर्टी जब्त हो, एनएसए के तहत केस दर्ज हो और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होकर फास्ट ट्रैक कोर्ट में उनकी सुनवाई हो, ताकि जिन पुलिस वालों ने या लोगों ने FIR कराने की हिम्मत दिखाई है वो जीवित भी रहें, उनका हौसला भी बरकरार रहे और वो परेशान ना हो और दोषी जेल की सलाखों के पीछे जाएँ। वरना जैसे पहले केसों में हुआ है, 2020 के दिल्ली दंगे जो कि राजधानी में हुए, उनमें भी अभी बहुत सारे लोग खुला घूम रहे हैं और ये सब आसपास फैले रहते हैं, इसी तरह चलता रहेगा। और इसीलिए पूरे देश से मांग उठ रही है, Modi जी पहले कानून सख्त करो, फिर कोर्ट कचहरियों को दुरुस्त करो, ताकि ऐसे केस में वो बड़ा संभल कर फैसला लें और किसी निर्दोष को खामोखा मीडिया के दबाव में, मीडिया ट्रायल के दबाव में मोनू मानेसर को जेल भेजने का विचार ना करें। सबूतों के आधार पर बात होनी चाहिए, किसी मीडिया के कहने से या सोशल मीडिया पे नैरेटिव बनाने से फैसला कृपया करके जज साहब ना लें। ऐसा पूरे देश में इस समय सोशल मीडिया पर लोग आग्रह कर रहे हैं। इस बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। वंदे मातरम, जय श्री राम।